हरियाणा में नई सरकार के विधानसभा सत्र की तारीख फाइनल हो चुकी है। सत्र की शुरुआत 25 अक्टूबर को होने वाली है। दो दिन तक सदन की कार्यवाही चलेगी। विधानसभा में सबसे वरिष्ठ विधायक रघुवीर सिंह काद्यान को प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया गया है। आपको बता दें कि इससे पहले काद्यान स्पीकर भी रह चुके हैं। हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय 25 अक्टूबर को सुबह 10 बजे प्रोटेम स्पीकर रघुवीर सिंह काद्यान को शपथ दिलाएंगे। इसके बाद प्रोटेम स्पीकर सभी विधायकों को शपथ दिलवाएंगे। इस दौरान विधानसभा में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के चुने जाने की भी चर्चाएं तेज हो गई हैं। आपको बता दें कि सत्ता पक्ष की ओर से हरविंदर कल्याण या मूलचंद शर्मा को विधानसभा का स्पीकर बनाया जा सकता है, जबकि कृष्ण मिड्ढा या रामकुमार गौतम को डिप्टी स्पीकर की जिम्मेदारी दी जा सकती है। आपको बता दें कि 80 वर्षीय रघुवीर सिंह काद्यान झज्जर जिले की बेरी विधानसभा सीट से बीजेपी उम्मीदवार पवन सैनी को हरा करके चुनाव जीतने में कामयाब हुए हैं। रघुवीर सिंह काद्यान को सत्तावन हजार छः सौ पैंसठ वोट मिले तो पवन सैनी को तैंतीस हजार सत्तर वोट मिले। काद्यान ने उन्नीस सौ सतासी में लोकदल पार्टी से अपना पहला चुनाव लड़ा था और जीत दर्ज की थी। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्होंने जनता दल से चुनाव लड़ा, लेकिन हार का सामना करना पड़ा। फिर उन्नीस सौ छियानवे में कांग्रेस पार्टी की चु-, सीट पर चुनाव लड़े और इस बार भी उन्हें हार का सामना करना पड़ा। यानी कि साल लगातार 2000 तक लगातार 5 बार कांग्रेस से चुनाव लड़ा और हर बार जीत हासिल की है। सीएम सैनी से यहां पर कहीं ना कहीं ज-, जिस तरीके से जो बातचीत हुई है उसमें भी रघुवीर सिंह काद्यान को प्रोटेम स्पीकर बनाने पर सहमति जता दी गई है। वहीं दूसरी बार मुख्यमंत्री बने nayab singh saini ने अपनी सरकार की पहली कैबिनेट बैठक में कई बड़े ऐलान कर दिए हैं। उन्होंने किडनी की गंभीर बीमारियों से जूझ रहे मरीजों को फ्री डायलिसिस सुविधा देने का ऐलान किया था, जो भविष्य में मेडिकल कॉलेजों में उपलब्ध कराई जाएगी। इसके साथ साथ आपको बता दें कि एससी आरक्षण में वर्गीकरण करने का भी फैसला किया गया है। अभी एससी के लिए 15% और एसटी के लिए 7.5% आरक्षण है। इस 22.5% आरक्षण में ही राज्य एससी और एसटी के उन कमजोर वर्गों का कोटा तैयार किया जा सकेगा जिनका प्रतिनिधित्व कम दिखाई देता है। यानी कि अब विधानसभा की कार्रवाई शुरू होने पर यह देखना दिलचस्प होगा कि पहला सत्र किस तरीके से संपन्न हो पाता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।